हमिशा कोशिश करो कि जो भी आप कर रहे हो उसके साथ साथ में कुछ और भी करो कि खाली बैट गए ना और एक बार खाली बैटने की आदत अभी इस एग में पढ़ गई तो आगे जागर कि आपसे कामी नहीं होगा आप समझ रहे हो ऐसे बहुत सारे लोग हैं और इंडिया में तो भरे पड़े हैं घलत टाइम पे खाली बैठने की आदत पड़ गई अब खाली बैठने की आदत पड़ेगी तो आपको सरकल कैसे लोगों के साथ में बनेगा वो लोग जो खाली हैं विल्ले हैं अब विल्ला आदमी क्या करेगा टाइम को पास करने के लिए टाइम पास करेगा टाइम पास कैसे होता है पत्ते के लेगा पत्ते के लेगा सट्टा लगाएगा उल्टे सीथे काम करेगा रैट यह सब मिलता जोता है पक्ता, सटा, सुटा इन टा से बचके रहो जी आप समझ आ रहा है? मैं क्या कह रहा हूँ? Does it make sense? कि अगर आप खाली हो गए जोईस आपके हाथ में है यह ऐसा करियर चूज कर लिया जहांपर कि आप गए कुछ क्लासे अटेंड करी time pass करो this is one option that you have got second option क्या है कि खाली time है इसको utilize करो let me do something to make myself better not just in terms of education but overall most important advice मैं आपको यह दे सकता हूँ based upon my understanding and experience कि कभी भी खाली मत रहो कुछ भी करो कुछ ऐसा हो सकता है जो आपके करियर से बिल्कुल भी related नहीं है लेकिन आपका मन कर रहा है अंदर से करने का और उसमें कोई बहुत बड़ी investment नहीं है ना time की ना पैसे की for example Steve Jobs का नाम सुना है आप लोगों ने तो he was in one of the best universities in the world और उन्होंने साथ साथ में क्या किया था पता है किसी को calligraphy calligraphy he was not in an art college but he was learning calligraphy लेकिन आगे जाकर के जब उन्होंने अपने dots को connect किया इसको बोते है connecting the dots तो उनको पता लगा कि इसका बहुत बड़ा हाथ था थीक है तो ये छोटी छोटी चीज़े होती है लेकिन जो आपकी personality को एक अलग लेवल पे ले जाती है चाहे वो कुछ भी हो मतलब आप ये भी कह सकते हो कि दोस्तों के साथ में घुमना ही है तो उसको भी time pass करने के motive से मत घुमो कुछ सीखने के motive से घुमो आप समझ गया है ना मतलब कि अगर दोस्तों के साथ में बैठ करके सुट्टा भी मार रहे हो तो वहाँ पे भी अपना mindset ये रखो कि यार मैं अपना time pass नहीं कर रहा हू time को utilize कर रहा हू why not this is the way of thinking जो आपको बहुत आगे ले जा सकता है because time pass इतना दंदा word है that means कि आप डल हो गए there is nothing like time pass for me in my life everything is utilization of time कुछ भी कर रहे हो कुछ नो कुछ सीख रहे हो समझ रहे हो कि मतलब कभी खुद ने जादा पी ली या किसी दोस्तों ने जादा पी ली तो देखो पी कर गया आत्मी कैसी कैसी हरकते करता समझ रहे हो और उसकी वेसे क्या गडबड होती है कभी डंडे भी पढ़ सकते है कुछ भी हो सकता है तो उस समय भी उससे भी कुछ नो कुछ सीख लो कुछ नई दोस्त बनाए हैं अपने कॉलेज में तो वहाँ पर भी कुछ सीखो तो आप क्या करोगे आप सुनोगे उनकी बातों को आप समझोगे आप उनसे बात करोगे और हर आदमी को ऐसे लोग अच्छे लगते है जो उनसे बात करे नगी अपनी अपनी बोलते रहे यह की नहीं मतलब सबको अच्छा लगता है कि वो सुने बैट करके यह जी चीजे हैं छोटी छोटी होती है लेकिन अगर आपका सीखने का मैंड सेट है और आप 24 गंटे इस तरीके से कुछ न कुछ सीख रहे होना तो यू नोटेस कि आप धीरे-धीरे अंदर से बेटर होते चले जा रहे हो कि मतलब सिर्फ आप एक कॉलेज से डिग्री लेकर के नहीं निकल रहे हो बट यू आर बिकॉमिंग अ बेटर यूमन भी अ बेटर पोस्न चो बहुत बड़ी चीज है एक तो है कि आप एक डिग्री लेकर के निकल तो आए लेकिन परस्नालिटी आपकी वैसी की वैसी है जब आप कॉलेज में गए थे याप माइनर चेंजे आए यह आप पूरे तरीके से ट्रांस्फोर्म हो है कि आपको अगर कोई हर एक साल बात मिलेगा तो मिल करके क्या कहेगा अगर वह कह रहा है कि याशा वैसा ही है बिलकुल नहीं बदला तो समझे हो आप गलट रायक में जा रहे हो लोग इसको because समझ लेते है इसका मतला आपने कुछ सीखा है आप अससे अलग बने हो जैसे आप थे आप उससे कुछ बेटर हो गया तो ये सिर्फ अभी के लिए नहीं है कि अभी आपकी एज है 18 साल, 19 साल तो ये अभी के लिए नहीं है पूरी लाइफ के लिए लेकिन पूरी लाइफ के लिए ये टिके कैसे रहोगे इस थौट के ओपर जिसके मैं आपको बात कर रहा हूँ कि कुछ नो कुछ सीखते रहना है अगर आपने भी नोट किया होगा तो आज से चार साल पहले जो मेरे सेशन्स देखे होंगे और आज जो सेशन्स देख रहे हो उसमें आपको जमीन आसमान का फर्क मिल रहा हो तो क्या हो रहा है कभी सोचा है मैं कॉंस्टेंटली ग्रो करता चला जा रहा हूँ मतला आप अगर मेरे को अभी मिल रहे हो अगर अगले छे महने बाद मिलोगे तो यू उड़ फाइंड दिफरेंट पोसन कुछ लोगों को इसमें थोड़ा अंकमफटेबल भी लगेगा वो कहेंगे यार ये तो कल कुछ कह रहा था आज कुछ कह रहा है अरे ना बदल गया भाई समझ कहना ताट मीस आइम ग्रोईंग मेरी अंडर्स्टेंडिंग भढ रही है I'm not stagnant मैं रुके ओवे पानी के जैसा नहीं हूँ जिसमें काई जम जाती है मैं बहते ओवे पानी के जैसा हूँ बह रहा हूँ, बड़ी तेजी से बह रहा हूँ 24 घंटे सीख रहा हूँ समझ रहा हूँ ठीक है? तो most important यहाँ पर अभी तक मैंने जो कुछ भी कहा उसको अगर मैं समप करूँ तो most important busy रहना है अगर आप कोई भी ऐसा काम कर रहे हो जहाँ पर आप कुछ भी सीख रहे हो चाहे वो काम थोड़ा सा गलत भी है दुनिया की नजर में कि करोगे तो वैसे भी लेकिन अगर सीख रहे हो तो वो गलत काम भी सही है गलत काम क्या है मुझे बताने की जरुवत नहीं है आप लोग ज़्यादा अच्छे से जानते हो बहुत तरह के गलत काम है इस दुनिया में गलत काम भी अगर आप एक learning attitude से कर रहे हो कि मुझे सीखना है and I need to grow out of it तो अच्छा है और एक सही काम भी बस करने के लिए कर रहे हो तो बिकार है कि घरवालों ने कहा है कि ये career choose करो और पढ़ो तो हाँ बस घरवालों ने कहा है तो मैं पढ़ रहा हूँ पढ़ करके मेरे को नौकरी लग जाएगी ये हो जाएगा वो जाएगा सब बिकार है ठीक बात है ना कि आप सही काम तो कर रहे हो लेकिन उसका फाइदा क्या है इस ये नोट चार्ज़ड बाउट इट इस ये नोट एक्साइट बाउट इट तो होगा क्या कि अगर ही सीखने वाला अटिट्यूड होगा तो यू बल नेवर गेट स्टक नियो लाइफ आप कॉंस्टेंटली आगे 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 भढ़ते चले जाओगे ग्रो करते चले जाओगे खाली बैटने से अच्छा है कि कुछ आप बेकार का काम कर रहे हो अगर कुछ नहीं है करने के लिए तू जहां करके अपने घर से निकल जाओ घर से मतलब घर छोड़ना नहीं है आगे घरवाले मेरे पास आजाए कहा है हमारा बच्चा मेरी बेटी कहा है घर से निकल जाओ का मतलब कि घर में बैठे होए हो ठके होए टीवी देख रहे हो उससे अच्छा है कि भार बैठ जाओ जा करके और जा करके बैठ करके लोगों को अब्सर्व करो देखो लोग क्या कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं जो आप बनना चाहते हो, जो आप बनने वाले हो, जो वो बन चुके हैं, उनको देखो, बहुत कुछ चीखने का मिलेगा, सोच पा रहे हो, जैसे for example, आप एक engineering college में हो, तो आप क्या बनने वाले हो, engineer बनने वाले हो, engineer बनके क्या करोगे, क्या करोगे, किसी ना किसी multinational company में जा करोगे, आप बाहर जाकर कर के बैठ जाओ, देखो उन लोगों को, जो वहाँ पहुच चुके हैं, जहां पहुचना चाहते हो, जा करके उन लोगों से बात करो, बात तो करी लेंगे, बात करने में क्या दिक्त है, lunch break होती है, उसके टाइम पे सब लोग बाहर आते हैं, करते बैठते हैं तो उनसे बात कर सकते हो ज़्यादा नहीं आपने दो-चार लोगों से भी बात करी कितना कुछ सीखने को मिल सकता है बताओ कि ऐसे से मैं यहाँ पर हूँ इस कॉलेज में हूँ और मैं आगे जाकर के कुछ ऐसा करने का सोच रहा हूँ तो I just want to learn something from you can you share something out of your experience to me it would be really helpful को मि सोचो तो उनसे बात करके आप जो सीखोगे क्या हो छोटी चीज हो की बहुत बड़ी चीज हो सकते है तो यहाँ पर क्या हो रहा है आप एक तो busy हो रहे हो दूसरा आप सीख रहे हो कुछ constructive सीख रहे हो तो हो सकता है उनसे बात करके आपको ideas मिलेंगे कि जो तुम कर रहे हो सिर्फ उससे कुछ नहीं होने आला साथ में ये भी कर दो तो now you have an edge मतलब आपके college में जो हजारों बच्चे हैं और आप हो आप में और उनमें एक फर्क आ गया तो इस तरह से आप अगर अपना ये mindset बना सको कि मुझे चाहे में कुछ भी कर रहा हूँ एक तो मेरे को हमेशा अपने आपको busy रखना है और कुछ नों कुछ सीखते रहना है सीखते रहना है then you will keep on growing and then this growing will become your habit आदत पढ़ गई जिसे हरिक की अपनी एक आदत पढ़ जाती है वो आदत इसी एज से पढ़नी शुरू हो जाती है आदते अभी से पढ़नी शुरू हो जाएगे अभी एगर आदत पढ़ गई कि यार बस मेरे को ना कहीं से comfortable life मिल जाए समझ गए है गए पूरी life के लिए मिल भी गई तब भी मरे नहीं मिली तब भी मरे नहीं मिली तो रोते रहोगे और मिल गई तो comfort zone में चले जाओगे और comfort zone बड़ा boring होता है यह अभी आपको मेरी बात समझ नहीं आएगी लेकिन जब आने वाले 10 साल बाद आपने आपको देखोगे अगर यह comfort zone में पहुच गए तब आपको realize होगा कि यार life कितनी boring है repeat होने लग जाती है life same routine चलने लग जाता है शुरू में कुछ दिन तक बड़ा अच्छा लगता है नई company में गए, नई job, नई लोग यहो फिर जैसी routine में जाते हो सब बोरिंग लगने लग जाता है make growing your habit if that is your habit अगर वो आपकी आदत बन गई है तो अब आप कुछ कमवाल के बन सकते हो अब आप कुछ ऐसे बन सकते हो जिसको देख करके the whole world will be proud of you चलनो दुनिया को भी छोड़ो दुनिया whether they will be proud of you or not but you will be proud of yourself most important